हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका रेसिपी पिटारा चैनल में। और आज हम बनाने वाले हैं ओट्स। ओट्स की रेसिपी जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। ओट्स बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, आइए देख लेते हैं। दूध वाली ओट्स बनाने के लिए हमें प्लेन ओट्स की आवश्यकता होती है। तो हमने लिया है एक कटोरी ओट्स, कुछ बादाम के टुकड़े, कुछ पिस्ता के टुकड़े और गुड़, दूध। तो ओट्स बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन को गर्म करते हैं और जिस कटोरी से हमने ओट्स लिया है उसी कटोरी से नाप कर एक कटोरी पानी लेते हैं। पानी को पहले पैन में डाल देते हैं। पानी हल्का गुनगुना होने लगे तब उसमें दूध डालते हैं। दो कटोरी दूध डालेंगे। अगर आप वज़न कम करने के लिए ओट्स बना रहे हैं तो बिना गुड़ या बिना चीनी का बना सकते हैं। दूध गर्म होने के लिए रख देते हैं। दूध लगभग गर्म होने लगा है। अब इसमें हम कलछी से चला लेंगे ताकि तली में लगने न पाए। दूध उबलने लगा है। अब इसमें हम ओट्स डालते हैं। ओट्स आपको गाढ़ा या पतला जिस हिसाब से बनाना है तो दूध कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब कलछी से धीरे धीरे चलाते रहेंगे ताकि इसमें कोई गुठलियाँ भी न बनने पाए और तली में लगने न पाए। ओट्स बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पाँच से छः मिनट में ओट्स बनकर तैयार हो जाता है। देखिए ओट्स उबलने लगा है। अब इसे गाढ़ा करने तक चलाते रहेंगे। आप ओट्स को पीनट बटर, केला, सेब या अनार के दानों के साथ भी मिक्स करके खा सकते हैं। ये सभी चीज़ें हेल्दी होते हैं। इसके अलावा आप चाहे तो डेकोरेशन के लिए पिस्ता, बादाम, काजू, नारियल कुछ भी डाल सकते हैं। देखिए ओट्स पककर तैयार होने वाला है। इतना गाढ़ा काफ़ी है ओट्स, क्योंकि जब इसे निकाल कर हम बाउल में ठंडा होने के लिए रखते हैं तो थोड़ा और गाढ़ा हो जाता है घोल।
अब चूल्हे का आंच बंद कर देंगे और इसमें गुड़ डालेंगे। आंच बंद करने के बाद गुड़ डालने से दूध फटता नहीं है और गुड़ पाउडर आसानी से घुल जाता है। दूध गर्म होता है तो गुड़ घुलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। देखिए, गुड़ आसानी से घुल गया है। हम ओट्स और गुड़ को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि चारों तरफ इसकी मिठास घुल जाए। और अब इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। पिस्ता और बादाम से डेकोरेट कर देते हैं। सर्व करने के लिए तैयार है ओट्स। दोस्तों, ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा।